अक्सर हम खुद को कभी ना कभी बहुत हलके में ले लेते हैं। हम सोचते हैं सायद हमें वो बात नहीं जो दूसरे लोगों में हैं। हम सायद वो नहीं बन सकते जो लोग आज हैं। कभी आपने सोचा है कि ऐसा आखिर होता है क्यों। वो होता इसलिए है क्योंकि हम रियल लाइफ में ना सही डंग से जीते हैं और ना ही सही डंग से खुद को एनलाइसेस करते हैं कभी हमें कोई टाक्स मिला हो और हमसे वो नहीं हुआ तो हम खुद को कमजोर मानने लग जाते हैं हम सोचने लग जाते हैं कि हमसे ना हो पाएगा, क्यों ना हो पाएगा, सब कुछ कर सकते हो, कुछ चीजे आप बरी आसानी से कर लोगे, तो कुछ चीजे आपको सीखनी परेगी, पर कुछ भी हो जाए आप हर चीज सीख सकते हो, हाँ आप हर चीज सीख सकते हैं, हाँ आप उ वो इस्वास कर सको जो जंडे गारने के लिए जरूरी होता है। आप अगर लाइफ की थोड़ी सी भी समझ रखते हो तो आपने देखा होगा कि आप जैसी एज में कुछ लोग कितना एचीव कर लेते हैं। जितना हम सोच भी नहीं पाते हैं। जब तक उस चीज की ओ आखोखो समझ में आती है तब तक वो लोग उसी चीज की पुरी किताब समझ लेते हैं। कहने का मतलब ये है कि छमता आप में भी है। बस फर्क इतना है कि खुद की अवकात को समझने का। जिसने अपनी अवकात को समझा वो कुछ एचीव कर गया जो डर के खुद को समझेगा वो वही रहेगा जहां आज है अब ये सब यहां बता कि मुझे आपके अंदर में कोई आग नहीं जलानी और नहीं आपको कुछ समझाना है पर आपको नजरिया का सोच का एक पहलू जरूर बताना चाहता हूं मैंने बच्पन में बहुत सुना था कि हर इंसान के अंदर में कुछ ना कुछ खास जरूर होता है पर मैं उस बात पर कभी विश्वास नहीं करता था क्यूंकि मुझे कभी लगा ही नहीं कि मुझसे भी कुछ खास होगा लेकिन ये पता तब चलत पर और आपके आसपास में एक अलग इंपक्त दिखने लग जाता है जो आपके विश्वास को और आपके नजरिया को और भी बड़ा बना देता है खुद को कम आकने की गलती कभी न करे अपने आपको पहचानो अपनी कमियों को पहचानो उन पर काम करो जिस चीज में आप मजबूत हो उसे अपनी ताकत बना लो खुद को ऐसा बना लो कि जो भी इंसान आपसे मिले आपका दिवाना हो जाए जब आप अपनी अवकात बनान इंसान देहेगा और आपकी कद्र करेगा दोस्तो अब रुकना नहीं बलकि आगे बढ़ते जाना खुद की आवकाद बनानी है और ये साबित करनी है इस दुनिया पर मैं कोई आम इंसान नहीं बलकि एक आवकाद रखने वाला इंसान हूँ दोस्तो वीडियो अच्छी लगिया तो अपने दोस्तों के साथ भी सेर करना और ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब करके अपना प्यार जरूर दे